नमस्कार दोस्तों, सैरिसी टेक्नोलॉजीज में आपका स्वागत है और मैं हूं दिलीप Gangwar. बहुत सारे एग्जाम्स में इंटरनेट से रिलेटेड आजकल क्वेश्चंस आते हैं, तो इंटरनेट से रिलेटेड हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारे कॉन्सेप्ट इसमें पूरे कवर करेंगे। तो सबसे पहले इंटरनेट की डेफिनेशन देखते हैं। तो इंटरनेट देखो एक नेटवर्क का नेटवर्क है। मान लीजिए एक कंप्यूटर है मेरा, इस कंप्यूटर में बहुत सारी फाइल्स हैं, बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। एक कंप्यूटर आपका है, उस कंप्यूटर पे वो एप्लीकेशंस नहीं है। तो क्या हम अपने कंप्यूटर्स को कनेक्ट करके और हम अपने रिसोर्सेज को शेयर कर सकते हैं? आपके कंप्यूटर पे जो फाइल्स हैं मैं इधर यूज कर लूं, आप मेरी वाले उधर यूज कर लें, डाउनलोड कर लें, अपलोड कर लें। इसके लिए हम कंप्यूटरों का एक नेटवर्क बनाते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको इस इमेज में दिख रहा होगा कंप्यूटर्स कनेक्ट करके। नेटवर्क के ही विशाल रूप को इंटरनेट बोलते हैं। आपने ऑफिसेज, बैंक में देखा होगा सारे कंप्यूटर्स एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। उनका यही लाभ होता है कि वो एक दूसरे से रिसोर्सेज शेयर कर लेते हैं। तो इंटरनेट क्या है? वर्ल्ड वाइड नेटवर्क है, पूरी दुनिया का एक नेटवर्क। जैसे कि एक ऑफिस में चार पांच कंप्यूटर्स का हो सकता है, वैसा ही। अब देखिए दूसरी चीज, तीन चीजें पता होनी चाहिए, लैन, मैन और वैन। लैन यानी लोकल एरिया नेटवर्क, मैन यानी मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, वैन यानी wide area network. Local area network यानी एक बिल्डिंग में, एक ऑफिस में कंप्यूटर्स को तारों से कनेक्ट कर दिया जाए तो वो लोकल बोल देते हैं, लोकल नेटवर्क बना लिया हमने। मेट्रोपॉलिटन यानी पूरे शहर में हम कंप्यूटर्स को टेलीफोन के वायर्स से या फिर वाईफाई से या फिर सैटेलाइट से लिंक करके और सारे कंप्यूटर्स को एक बड़े-बड़े शहरों में कनेक्ट कर लें, वो है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। फिर उसका वैन होता है यानी वर्ल्ड वाइड, पूरी दुनिया में सैटेलाइट्स के थ्रू या फिर या फिर फाइबर केबल्स जो पड़ती हैं, ऑप्टिकल केबल्स जो बिछती हैं समुद्रों तक में, उनके थ्रू किसी भी तरीके से हम कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट कर लें, नेटवर्क स्थापित कर लें, उसका नेटवर्क को बोलते हैं वाइड एरिया नेटवर्क। तो एक तरीके से इंटरनेट एक बहुत बड़ा वाइड एरिया नेटवर्क है। अब कंप्यूटर नेटवर्क के फायदे क्या हैं? कंप्यूटर नेटवर्क क्या करता है? एक दूसरे को रिसोर्सेज यूज करने का नाम है। मेरे कंप्यूटर पे एक एप्लीकेशन डली हुई है जो बहुत हैवी एप्लीकेशन है और वो दूसरे कंप्यूटर्स भी चाहते हैं यूज करना, तो क्या हम सभी पे इंस्टॉल करें? अगर हमने एक प्रिंटर लगा रखा है और दूसरे लोग भी उस पर प्रिंट देना चाहते हैं, पचास सौ कंप्यूटर है हमारे ऑफिस में, सब लोग जरूरत पड़ती है उस प्रिंटर की, तो क्या सभी लोगों के लिए एक प्रिंटर प्रोवाइड करना चाहिए? ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इनका सोल्यूशन है नेटवर्क। अभी हमारे ऑफिस में मान लीजिए एक ही प्रिंटर है और उस प्रिंटर को हम नेटवर्क पे कर दें, यानी सब कंप्यूटर्स को तारों से जोड़ दें, तो क्या हो जाएगा, उस एक ही प्रिंटर को सब लोग एक्सेस कर पाएंगे। तो नेटवर्क से आप सारे रिसोर्सेज को साझा कर सकते हैं। एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर जो कनेक्ट है उनमें आपस में मेल भेजा जा सकता है, डेटा ट्रांसफर आराम से हो जाएगा।
मान लीजिए एक ऑफिस में हम लोग काम कर रहे हैं, मैं एक फाइल की मुझे ज़रूरत है, मेरा कलीग है, उससे मुझे वो एक फाइल चाहिए, तो क्या मैं पेन ड्राइव दूं उसे? तो ऑफिस में एक काम तो बहुत हार्ड हो जाएंगे अगर हमारे कंप्यूटर कनेक्टेड नहीं होंगे। एक दूसरे को फाइल शेयरिंग सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है किसी भी ऑफिस में। तो फाइल शेयरिंग हम एक दूसरे से नेटवर्क पे कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। देखिए जैसे ही हमारा कंप्यूटर है, आपको दिख रहा होगा लेफ्ट हैंड पे नेटवर्क नाम का एक बटन है कॉर्नर पे सबसे नीचे। जैसे ही हम इस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे दिखेगा जितने भी कंप्यूटर्स हमारे कनेक्टेड हैं इस एरिया में वाईफाई से या फिर केबल से, एथरनेट केबल से। पिछला पार्ट आप जरूर देख लें हमारे वीडियो का, जिसमें कंप्यूटर से रिलेटेड हमने बेसिक कॉन्सेप्ट्स बताए हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जो कंप्यूटर्स हमारे कनेक्ट है उनकी लिस्ट यहाँ आ जाती है और आप आराम से उसको खोलिए और उस कंप्यूटर की फाइल्स यूज करिए जो उसने शेयरिंग में कर रखी है, पब्लिक कर रखी है, या फिर उसका पासवर्ड के थ्रू यूज करके आप उसकी फाइल्स को यूज कर सकते हैं। फाइल्स, प्रिंटर, कुछ भी। इंटरनेट की हिस्ट्री देख लेते हैं थोड़ी सी। देखिए एक है एरपानेट, तो ये सबसे पहला इंटरनेट था उन्नीस सौ उनहत्तर में सिर्फ चार वेबसाइट्स को मिला के एक इंटरनेट स्थापित किया। और उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में इसको कॉमर्शियली यूएस गवर्नमेंट ने स्टैब्लिश कर दिया कि कॉमर्शियली आप आराम से यूज करो। तो ARPANET was developed under the direction of the US government, ध्यान रखना, थैंक्स टू यूएस, है ना। एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट्स एजेंसी, इसका नाम था ARPA, A R P A, advanced research projects agency, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट लोगों के नाम देख लेते हैं जिन्होंने इंटरनेट के इवोल्यूशन में अपना सहयोग दिया है, उनके नाम देख लेते हैं। दिसंबर 1997 में Bill Clinton, president of US ने अवार्ड दिया था किसको? कर्फ एंड उनके फ्रेंड रॉबर्ट ई कहान, इन लोगों ने मिलकर इंटरनेट को डेवलप किया था, इसलिए इनको 1997 में प्राइज भी मिला। कर्फ को हम फादर ऑफ इंटरनेट बोलते हैं, ओके। लियोनार्ड क्लेनरॉक ने पैकेट स्विचिंग को डेवलप किया था, जो इंटरनेट में सबसे इंपॉर्टेंट है। एक तरफ से हम मैसेज करते हैं, पैकेट के थ्रू वो मैसेज जाता है और उधर से वापस ऐसे ही आता है। उसके बाद लैरी रॉबर्ट्स, इन्होंने आर्पानेट डेवलप किया था, जो सबसे पहले ऊपर मैंने आपको बताया था। उसके बाद विंट कॉर्फ ए और रॉबर्ट कहान, इन्होंने मिलके टीसीपी आईपी को भी डेवलप किया। टीसीपी यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, आईपी यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, दोस्तों प्रोटोकॉल यानी क्या होता है? प्रोटोकॉल यानी रूल्स। बोलते हैं ना, आप ऑफिस में जाते हो कहीं, क्या बोले, हाँ वहां लिखे होते हैं ऑफिस प्रोटोकॉल्स। प्रोटोकॉल्स यानी रूल। तो ट्रांसमिशन कंट्रोल यानी ट्रांसमिशन, जो भी फाइलिंग ट्रांसमिशन हो रहा है इंटरनेट पे, files transfer, downloading, uploading, internet के रूल्स, ट्रांसमिशन के रूल्स के जो प्रोटोकॉल बनाए वो, और आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल, वो इन दोनों लोगों ने डेवलप किए। रेमंड टॉमलिंसन ने ईमेल बनाया। कितने बड़े बड़े इन्वेंशन ये रहे हैं जिसके कारण आज हम इंटरनेट यूज कर रहे हैं। उसके बाद पॉल मोकापेट्रिस और जॉन पोस्टल, इन्होंने डोमेन नेम सिस्टम बनाया, डीएनएस। डोमेन नेम सिस्टम जिनको ना पता हो ये समझ लिया, आप एक वेबसाइट बनाते हो और वेबसाइट का नाम आपने लिखा www.gangwar.com मान लो, तो ये नाम कौन दे रहा है? ये होता है डोमेन नेम सिस्टम। आप किसी भी वेबसाइट का नाम कुछ भी नहीं रख सकते ना, एक आईडी देनी होती है उस वेब, आप जो नाम रखते हो जैसे ईमेल आईडी, ईमेल आप बनाते हो तो ईमेल जो आईडी होती है at the rate Gmail dot com करके जो आईडीज होती हैं वो आईडीज यूनिक होती हैं कि मैच ना हो किसी से। वो एक ऐसा इंटरनेट पे एक एप्लीकेशन पे वो एक एड्रेस होता है ऐसा जो यूनिक है आपका। ऐसे ही डोमेन नेम सिस्टम WWW पे आपकी वेबसाइट का एक बिल्कुल यूनिक नाम, उसको बोलते हैं डोमेन नेम सिस्टम, वो इन्होंने बनाया था। उसके बाद देखते हैं इंटरनेट इतना लोकप्रिय क्यों है। ये तो बहुत ही सरल सा प्रश्न हुआ कि इंटरनेट के बहुत सारे फायदे हैं, बहुत सारे लोगों को ये हेल्प कर रहा है लाइफ में, तो इसलिए ये बहुत ज्यादा लोकप्रिय है। किस लिए? सर्च इंफॉर्मेशन की सर्च के लिए। आज जो एजुकेशन है, आप आराम से कुछ भी, आपको कोई डेफिनेशन नहीं आ रही है, आपको कोई चीज का नाम नहीं पता, तुरंत से गूगल पे आप सर्च कर लेते हो, डाउनलोड कर सकते हो फाइल्स, स्टडी मटेरियल्स, गेम्स खेलो, रिट्रीव करो, ईमेल्स और सेंड करो, मेलिंग कर सकते हो आप, लर्न कर सकते हो, शॉपिंग कर सकते हो। ये सारे काम इंटरनेट के थ्रू आजकल हो रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक मेल क्या है? इन जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं इनकी फुल फॉर्म शॉर्ट फॉर्म से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जाम में। इलेक्ट्रॉनिक मेल, इलेक्ट्रिक मेल कहीं मत लिख करके आ जाना, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक मेल मतलब मेल यानी क्या होता है? डाक, डाकिया डाक लाया, <laughs> ध्यान है ना। तो डाकिया डाक लाया, ये इलेक्ट्रॉनिकली डाक लाया, ठीक है, कोई इंसान डाक लेके नहीं आया, एप्लीकेशन के थ्रू। यह एक एप्लीकेशन है, यह एक प्रोग्राम है या एप्लीकेशन है जो आपको क्या करती है, अपने यहाँ एक आपको स्पेस प्रोवाइड करती है कि हाँ भाई 10 जीबी 5 जीबी स्पेस में आप अपनी मेल्स रख सकते हो, फोटो रख सकते हो और दूसरे आप डेटा वहां पे रख सकते हो, ड्राइव पे जैसे हम डेटा रखते हैं। ये देखिए आप गूगल से रिलेटेड आपको यहाँ बहुत सारे ऐप मिलते हैं ना, ये है हमारा जीमेल। ऐसे ही आप यहाँ पे न्यूज, ड्राइव, ड्राइव पे आप बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हो। ये गूगल प्लस है, फेसबुक के जैसे, यूट्यूब आप जानते ही हैं। ये सारे ऐप्स पे आप बहुत सारा डेटा रख सकते हो, तो आप ऐप्स पे बहुत सारी अपनी मेल्स भी वहां पे आपकी स्टोर रहती हैं। जैसे जीमेल आपने खोल लिया, नीचे पेन आता है, उसमें वो दिखा देता है कि कितना स्पेस है वहां पे, आपके कितना डेटा आप यहाँ स्टोर कर सकते हो। ये देखिए आपको ये जीमेल पे यहाँ पे दिख जाता है कि देखो 15 जीबी, ये एक एप्लीकेशन है जो आपको 15 जीबी का स्पेस दे रही है कि आप वहां अपनी मेल्स वगैरह रख सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट्स, फोटोज। ये देखिए फोटो ऐप होता है, इसमें फोटो आपके रख सकते हो, कॉन्टेक्ट में कॉन्टेक्ट रहते हैं आपके सारे स्टोर। आप ये देख लीजिए, जितने आप अपने मोबाइल में फोटो खींचते हो ना, अगर वो आपने ऑटो सिंक फैसिलिटी ऑन कर रखी है तो आपके वो सारे फोटो जो भी मोबाइल से खींचते हो वो उस ऐप पे भी स्टोर हो जाते रहते हैं। तो आपको मोबाइल के फोटो डिलीट कर लो तो वहां से आप रिट्रीव कर सकते हो। तो जीमेल एक ऐसी एप्लीकेशन हो गई जो आपको मेलिंग के लिए काम आती है। आप अपना कोई भी संदेश किसी को भेज सकते हो, मैसेज, जैसे व्हाट्सएप पे एक मैसेज कर रहे हो वैसा ही एक टेक्स्ट मैसेज आप किसी को भेज सकते हो, वो मेल है। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, याहू मेल है, आउटलुक है, जीमेल है, एओआई है, आप कोई भी एप्लीकेशन यूज कर सकते हो मेलिंग के लिए। उसके बाद है टेलनेट। फुल फॉर्म ध्यान रखें, टर्मिनल नेटवर्क, इससे बना हुआ है टेलनेट। कंफ्यूज करने के लिए कोई गलत फुल फॉर्म आ सकती है। टेलनेट एक ऐसी एप्लीकेशन है जो आपके काम आती है, किसी भी दूसरे कंप्यूटर को, मशीन को यूज करने का ये तरीका है टेलनेट। टेक्स्ट बेस्ड मैनर, मगर ध्यान रखना है किसी दूसरे कंप्यूटर को आप अपने कंप्यूटर पर यूज तो कर सकते हो, पर टेक्स्ट बेस्ड। सीएमडी खोलोगे, ऐसी विंडो पे आप दूसरे कंप्यूटर को यूज कर पाओगे, उसकी फाइल्स वगैरह का डाटा वगैरह देख पाओगे, मगर ग्राफिकली आप उसे यूज नहीं कर पाओगे। ऐसा नहीं है कि आपको खूब सारी इमेजेस और ग्राफिक्स वहां के दिखेंगे, एप्लीकेशंस वगैरह यूज कर पाओगे, वहां की बहुत सारी चीजें आप दूसरे कंप्यूटर्स की यूज कर पाओगे। तो टेलनेट एक नेटवर्क प्रोटोकॉल है इंटरनेट का, वो लोकल एरिया नेटवर्क में आपकी जो भी ऑफिस वगैरह में है वो आप bidirectional interactive text oriented communication facility के लिए काम आता है। बायडायरेक्शनल यानी बाय यानी क्या होता है, टू, डायरेक्शनल यानी डायरेक्शन यानी दोनों तरफ आप रिट्रीव भी कर सकते हो फाइल, फाइल भेज भी सकते हो। उस नेटवर्क पे आपको बस टेक्स्ट ओरिएंटेड है, ध्यान रखना है, ग्राफिकल ओरिएंटेड नहीं है। तो इस पे आप कंप्यूटर्स को रिमोटली यूज कर सकते हो दूसरे कंप्यूटर पे। टेक्स्ट ओरिएंटेड मैंने आपको बता ही दिया, इमेजेस, फैंसी थिंग्स, ग्राफिक्स आप इस पे यूज नहीं कर सकते। आप टेलनेट इंस्टॉल करो आराम से और दूसरे कंप्यूटर को रिमोट को आईपी एड्रेस के थ्रू आप उसको यूज करो। किसी भी अकाउंट को या फिर किसी भी डिवाइस को रिमोटली यूज करना का नाम है टेलनेट। रिमोट का मतलब क्या है वो मैं बता देता हूं एक बार। देखिए रिमोट डेस्कटॉप है, आप ऐसे क्लिक करके किसी दूसरे कंप्यूटर को, दुनिया के कहीं भी किसी कंप्यूटर को आईपी एड्रेस के थ्रू, उसकी आईडी के थ्रू आप दूसरे कंप्यूटर की स्क्रीन को यहां खोल सकते हो। ठीक है, इसको बोलते हैं रिमोटिंग। तो ये हमारी विंडो रिमोटिंग है, विंडो की एप्लीकेशन है वो, और ये टेलनेट दूसरी है जिससे आप दूसरे कंप्यूटर को पर टेक्स्ट बेस्ड। पर ये वाला जो रिमोट है हमारा जो विंडो वाला बताया, इसमें एकदम विंडो एप्लीकेशन आपकी बिल्कुल ऐसा ही डेस्कटॉप खुल जाएगा। आप दूसरे कंप्यूटर के किसी सॉफ्टवेयर को भी टेलनेट पे यूज कर सकते हो, दूसरे कंप्यूटर की एप्लीकेशंस और उस डिवाइस को आप यूज कर सकते हो इस फैसिलिटी के थ्रू। उसके बाद है एफटीपी, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। नाम आपको बहुत ही क्लियर दिख रहा होगा कि फाइल को ट्रांसफर करने का प्रोटोकॉल है। जैसे आप गूगल पे आप लिखते हो, यहाँ पे देखिए एच लिखा हुआ है, ये दिख रहा है एच टी टी पी, इससे आप क्या कर रहे हो, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, यानी वेब्स को यूज करने का, ठीक है। अगर आप यहाँ पे एफ टी पी लिखो, F T P slash double slash, और जिस कंप्यूटर को आप आईपी एड्रेस के थ्रू, ये एफटीपी देखिए Indian oil dot co dot in का है, आप उन कंप्यूटर्स को आप यूज कर सकते हो, किसी भी वेबसाइट्स को यूज कर सकते हो, मशीन को यूज कर सकते हो। फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल यानी आप आराम से फाइल डाउनलोड कर सकते हो और अपलोड कर सकते हो वहां पे। एक रिमोट कंप्यूटर से, यानी दूसरे रिमोट कंप्यूटर यानी जो आपके पास नहीं है दूसरी जगह, उस कंप्यूटर से फाइल को अपने कंप्यूटर पर डालना क्या बोला जाता है, डाउनलोडिंग। अपने कंप्यूटर से रिमोट कंप्यूटर पे डालने को क्या बोलते हैं, अपलोडिंग। एफटीपी जो साइट्स हैं वो एकदम पब्लिकली अवेलेबल होती हैं और वो किसी भी यूजर के द्वारा इंटरनेट पे आराम से खोली जा सकती हैं। उसके बाद देखते हैं तीसरी इंपॉर्टेंट चीज हमारी डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब। ये देखिए बिल्कुल वर्ल्ड वाइड वेब एकदम सिंपल कॉमन एक एप्लीकेशन है, ध्यान रखना। जैसे कि मैंने बताया था आपको कंप्यूटर में पिछले पार्ट में कि कंप्यूटर को, कंप्यूटर के वर्ल्ड को सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की दुनिया में बांटा जा सकता है। तो कोई चीज या तो हार्डवेयर होगी या सॉफ्टवेयर होगी, ठीक है। तो जो एप्लीकेशंस है वो सॉफ्टवेयर हैं सारे। इसको थोड़ा और एलिब्रेट करते हैं। It is a network of online content. एक तरीके से जो दुनिया के पूरी जो एच टी एम एल के पेजेस हैं, यानी एच टी एम एल का पेज को क्या बोलते हैं, वेबसाइट। एच टी एम एल के वेबसाइट्स यानी पेजेस का एक नेटवर्क है और आप किसी भी पेज को इंटरनेट पे, ब्राउजर पे आप यूज कर सकते हो। 1991 में टिम बर्नर्स ली ने इसको डिजाइन किया था, डब्ल्यू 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 वेबसाइट्स का नेटवर्क है, ठीक है। जो भी हमारे हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स इंटरनेट पे अवेलेबल है उनका नेटवर्क है ही डब्ल्यू डब्ल्यू, और उन डॉक्यूमेंट्स को हम वेब पेज बोलते हैं। वेब पेज यानी वेबसाइट, और उन वेबसाइट को खोलोगे कहाँ, एक ब्राउजर पे। हो गई डेफिनेशन। तो एक ब्राउजर एक एप्लीकेशन है, जैसे क्रोम अभी आपको खोल के दिखाया था, मोजिला, एज, एज हमारा विंडो का ऐप, ये ब्राउजर, ठीक है। इंटरनेट एक्सप्लोरर था पुराना, ओपेरा है, तो सफारी है, ये बहुत सारे ब्राउजर्स हैं, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि हाँ भाई चार ऑप्शन दे दे और उनमें से पूछ ले इनमें से ब्राउजर कौन सा है, तो ध्यान रखना है ब्राउजर सिंपल एक डेस्कटॉप एप्लीकेशन है, यानी कंप्यूटर पे रहने वाली एक एप्लीकेशन है और वो एप्लीकेशन पे हम वेबसाइट्स को ओपन करते हैं। वेबसाइट्स का प्लेयर है एक तरीके से। वेबसाइट किसी भी कंप्यूटर पे नहीं रहती, वो सर्वर पे रहती है, जहां भी कंप्यूटर पे रखी हुई है सर्वर पे। पर उस वेबसाइट को, एक वेबसाइट अमेरिका में रखी है किसी भी सर्वर पे और उसे हम अपने कंप्यूटर पे खोलना चाहते हैं तो हमें एक ब्राउजर ऑन करना पड़ेगा। उस ब्राउजर पे हम यहाँ पे उस वेबसाइट का जहां वो रखी हुई है उसका एड्रेस दे देंगे, ऐसे करके हम, ऐसे करके आप यूट्यूब का आपने एड्रेस दे दिया, ये एड्रेस है हमारे ये वेबसाइट का जहां वो रखी हुई है, और ब्राउजर पे हमने वो वेबसाइट खोल दी अपनी। तो ब्राउजर एक एप्लीकेशन है जिसपे हम वेबसाइट्स रन कराते हैं, ठीक है। डब्ल्यू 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 क्या था, नेटवर्क था पूरी वेबसाइट्स का, और डब्ल्यू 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 का इंटरफेस यानी जिस पे खुलती है डब्ल्यू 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 के पेजेस, वो है हमारी ब्राउजर। सर्च इंजन यानी डब्ल्यू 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 जो वेबसाइट्स का नेटवर्क है उस पे कोई भी कंटेंट अगर आप सर्च करते हो सभी वेबसाइटों पे, दुनिया की अरबों वेबसाइटों पे आप जो एक कोई कंटेंट सर्च करते हो, ये आपको डेटा सर्च करके देता है। आप कुछ भी लिखते हो गूगल पे, सर्च कर रहा हूं मैं, क्या एंटर करा और देखिए, ये देखिए मैंने एरर का नाम लिखा, गूगल पे अपना वीडियो आ रहा है सबसे पहले। <laughs> ठीक है, तो स्टोरी ये है बॉस कि जो भी आप गूगल पे सर्च करते हो, यानी गूगल एक एप्लीकेशन है, ऐसे ही बहुत सारे सर्च इंजन है, गूगल है, याहू है, एमएसएन है, ये सब सर्च इंजन है। सर्च इंजन का भी ऐसा एक क्वेश्चन आ सकता है। आस्क है, एओएल है, बिंग है। बिंग हमारा उसका है माइक्रोसॉफ्ट का। देखिए माइक्रोसॉफ्ट के ब्राउजर पे माइक्रोसॉफ्ट का सर्च इंजन खोल के दिखाता हूँ, कहीं भी खोल सकते हो आप, क्रोम पे भी खोल सकते थे। ये देखिए बिंग किसका है, माइक्रोसॉफ्ट का। कितना बढ़िया सर्च इंजन है, ये भी बिल्कुल गूगल के जैसे है। ठीक है, आप आराम से कुछ भी सर्च करो, बहुत अच्छा इंटरफेस है, सुंदर बहुत है, ठीक है, सारी फैसिलिटीज हैं, कोई कम नहीं है। ठीक है, तो आप ऐसे करके ये सर्च इंजन हैं, बस जो भी आप यहाँ पे सर्च करते हो वो क्या करता है, जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करते हो पूरी दुनिया का वर्ल्ड वाइड नेटवर्क से वो जो आपने सर्च करा वो डेटा उठा के आपको शो कर देता है। That's it. उसके बाद अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से हम अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो हमें करना क्या होगा, जैसा सिंपल सा क्वेश्चन, तो हमें देखो मॉडम या राउटर लगाना होगा। ऐसी मशीन जो आपको मैंने यहाँ पे डाल रखी है, ऐसी मशीन आपको खरीदनी होगी, आपको लगाना होगा। और आप या तो टेलीफोन कनेक्शन लो जैसे बीएसएनएल का, जियो का, किसी का भी, और वो तार इसमें घुसाओ पीछे, ठीक है, तब जाके आपका इसके अंदर इंटरनेट आएगा। तो वो कंपनी आपको इंटरनेट देगी। सैटेलाइट्स, उसने भी सैटेलाइट्स से बहुत सारा पैसा खर्च करके गवर्नमेंट से वो फ्रीक्वेंसीज खरीदी हैं जिन पे वो पूरे दुनिया के इंटरनेट को सैटेलाइट्स के थ्रू ले रही है। तो सैटेलाइट से या फिर टेलीफोन के तारों से आपका इंटरनेट आपके घर तक इस राउटर पे पहुंच जाएगा। और फिर इस राउटर को आपके कंप्यूटर पे तार कनेक्ट हो जाएंगे तो बस आपके कंप्यूटर तक वो इंटरनेट पहुंच जाएगा। आईएसपी यानी क्या होता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो आपको इंटरनेट प्रोवाइड करवा रहा है, यानी जैसे बताया मैंने बीएसएनएल, जियो, एयरटेल, वो कंपनी जो आपको इंटरनेट प्रोवाइड करवा रही है उसको आईएसपी बोलते हैं, इंटरनेट सेवा प्रदाता। की सदस्यता लेनी पड़ेगी, यानी आपको किसी कंपनी को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बीएसएनएल या किसी को, और आपके पास फिर इंटरनेट आ जाएगा और ब्राउजर पे आप आराम से वेबसाइट्स खोलो। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर यानी जियो, बीएसएनएल जैसे एग्जांपल की बात कर रहा हूँ। ये क्या करते हैं, ये इंटरनेट की सेवाएं ग्राहकों को बेचते हैं, सिंपल सी बात है। ये सैटेलाइट से इंटरनेट लेते हैं, गवर्नमेंट को पैसा देते हैं और उसके बाद वो इंटरनेट आपको उन कंप्यूटर से, दुनिया के बहुत बड़े नेटवर्क से आपको कनेक्ट करते हैं वो, बस that's it, और उसका पैसा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा वीडियो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। See you in next video, bye bye.